हेलो दोस्तों, एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। और आज हम लोग आए हैं bhopal से लगभग 35 किलोमीटर की दूरी पर स्थित ashapuri sangrhalya विजिट करने के लिए। ashapuri sangrhalya Raisen जिले में बेतवा नदी के किनारे बने विश्व प्रसिद्ध शिव मंदिर भोजपुर शिव मंदिर से लगभग 7 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ये एक पुरातात्विक स्थल है जो कि ashapuri गांव में स्थित है। इस स्थान को bhootnath mandir samuh और ashapuri sangrhalya के नाम से भी जाना जाता है। आप सभी लोग इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। इस वीडियो में आपको ashapuri sangrhalya और bhootnath mandir samuh के बारे में बहुत सी रोचक जानकारियाँ जानने को मिलेंगी। ashapuri गांव के इस क्षेत्र में बहुत सी प्रतिमाएं और मंदिरों के अवशेष पाए जाते हैं जो कि 9वीं से लेके 11वीं शताब्दी के हैं, जिन्हें हम लगभग हजारों साल पुराना कह सकते हैं। तो आइए मैं पहले आपको दर्शन करवाता हूँ। यहाँ पर एक मंदिर है, उस मंदिर में हम दर्शन करेंगे जहाँ हनुमान जी महाराज विराजमान हैं। साथ ही यहाँ पर पुराने शिवलिंग भी रखे गए हैं जो हजारों साल पुराने हैं। इस मंदिर की बाहरी दीवार पर भगवान विष्णु, भगवान गणेश, कुमार कार्तिकेय, इन सभी की प्रतिमाएं पत्थरों पे उकेरी गई हैं। तो अभी आप लोग हमारे साथ साथ कीजिए हनुमान जी महाराज के दर्शन। भगवान हनुमान की प्रतिमा बहुत ही पुरानी है जो कि एक पत्थर के ऊपर बनाई गई है। आपको यहाँ आसपास जितनी भी प्रतिमाएं और मंदिर देखने को मिलेंगे उन सभी को यहाँ से प्राप्त चट्टानों से ही बनाया गया है। ashapuri के इस पूरे क्षेत्र में ऐसा बताया जाता है कि यहाँ कुल 26 मंदिर थे और अनेकों देवी देवताओं की प्रतिमाएं थीं, जिनमें से एक शिवलिंग के दर्शन अभी आप कर रहे हैं। इस स्थान का नाम bhootnath mandir samuh भगवान भोलेनाथ के नाम से जोड़कर रखा गया है। ऐसा बताया जाता है कि इस क्षेत्र में मंदिरों का जो निर्माण हुआ है वो प्रतिहार और परमार राजपूत राजाओं के समय काल में हुआ है। अगर आप ashapuri sangrhalya विजिट करने के लिए आ रहे हैं तो आप यहाँ पास में ही स्थित भगवान शिव के एक मंदिर जो कि विलोटा महादेव के नाम से प्रसिद्ध है, उस मंदिर में भगवान शिव के शिवलिंग के दर्शन कर सकते हैं। बिलोटा महादेव मंदिर ashapuri sangrhalya से लगभग 1.5 से 2 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। हमने अपनी पिछली वीडियो में बिलोटा महादेव मंदिर को विजिट किया था। मैं आपको उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। साथ में आपको आई बटन पे भी वो शो हो जाएगा, तो आप वहां से भी जाकर हमारी उस वीडियो को देख सकते हैं, जहां आपको एक ही शिवलिंग के अंदर 1008 शिवलिंग के दर्शन होते हैं। ashapuri sangrhalya को विजिट करने और सभी 26 मंदिरों के अवशेष देखने के लिए आपको यहाँ पे 20 रुपीज़ का टिकट लेना होता है। यहाँ पर एक बार एंट्री टिकट लेने के बाद आप यहाँ से थोड़ी ही दूरी पर स्थित ashapuri sangrhalya को भी विजिट कर सकते हैं। तो हमने अपनी एंट्री टिकट्स ले ली हैं और अभी हम लोग आ चुके हैं अंदर की तरफ, और मैं आपको एक एक करके यहाँ के जितने भी मंदिर हैं सारे मंदिरों को दिखाने की कोशिश करूँगा। ऐसा बताया जाता है कि हज़ारों साल पहले इस जगह पर टोटल 26 मंदिर हुआ करते थे। ये एक 26 मंदिरों का समूह था।
जो मंदिर यहाँ पर बने हुए थे उन मंदिरों की हाइट बहुत ज़्यादा नहीं थी, मीडियम हाइट के वो मंदिर थे, लेकिन यहाँ पर कुल 26 मंदिरों का समूह था। ashapuri मंदिर समूह से लगा हुआ ही एक तालाब है जो कि इन मंदिर समूहों के बिल्कुल पास में ही बना हुआ है। अभी आप जिस मंदिर को देख रहे हैं, पहले यहाँ पर ये मंदिर नहीं था, यहाँ मंदिर के केवल अवशेष ही पड़े हुए थे, लेकिन इन मंदिरों को वापस से मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा बनवाया जा रहा है। ऐसा बताया जाता है कि मध्य प्रदेश सरकार इन सभी मंदिरों में से कुछ मंदिरों का निर्माण वापस से करवाने वाली है। उन सभी मंदिरों में से पहले मंदिर का निर्माण हो चुका है, जैसा कि हम सभी लोग अभी यहाँ पर देख रहे हैं। तो आइए मैं आपको अंदर से मंदिर में दर्शन करवाता हूँ। bhootnath mandir samuh के इस क्षेत्र में खास बात यह है, यहाँ प्राप्त मंदिर के अवशेषों में भगवान की जो प्रतिमाएं बनाई गई हैं पत्थरों को काट कर, वो देखते ही बनती हैं, जैसा कि आप इस मंदिर के गर्भगृह के बाहर दीवारों पर देख सकते हैं। इन मंदिरों को किस तरीके से ध्वस्त किया गया था उसे आप यहाँ पर आकर इन प्रतिमाओं को देखकर समझ सकते हैं। हमने आज से 3-4 साल पहले जब यहाँ पर विज़िट किया था तो यहाँ केवल मंदिरों के अवशेष ही पड़े हुए थे, जो कि आपको आज भी यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। इन सभी चट्टानों के ऊपर देवी देवताओं और भगवान की जो प्रतिमाएं बनाई गई हैं वो यहाँ पर देखने लायक है। इन सभी प्रतिमाओं को बनाने में बहुत ही बारीक कारीगरी की गई है। इस समय पे मध्य प्रदेश सरकार और पुरातत्व विभाग के द्वारा ये एक बहुत ही अच्छा कदम उठाया जा रहा है। यहाँ इन मंदिरों को वापस से संरक्षण किया जा रहा है और दोबारा इन मंदिरों के अवशेषों को ढूंढकर उन्हें वापस से बनाया जा रहा है। हमारे देश में बहुत से पुरातात्विक स्थल और किले हैं जिनके संरक्षण की ज़रूरत है, तो सरकार के द्वारा ये एक बहुत ही सराहनीय कार्य किया जा रहा है। ऐसा बताया जाता है कि इन 26 मंदिरों के समूह को बनाने में लगभग 200 साल का समय लगा था। सरकार के द्वारा मंदिरों के पुनर्निर्माण का सराहनीय कार्य किया जा रहा है। कुछ लोगों का ये भी मानना है कि यहाँ पर जो bhootnath mandir स्थित था वो भगवान विष्णु को समर्पित मंदिर था और ये मंदिर पूर्वमुखी मंदिर था। bhootnath mandir samuh में जितने भी मंदिर थे उन्हें भूमिज शैली वास्तुकला में बनवाया गया था, जो कि परमारकालीन वास्तुकला मानी जाती है। परमार राजाओं द्वारा विकसित यह शैली दक्षिण भारत में भी बहुत अधिक मात्रा में पाई जाती है। दक्षिण भारत के कई मंदिर और प्रतिमाएं इसी शैली में बनाई गई हैं। यहाँ पे जो अवशेष मिलते हैं उन अवशेषों में मंदिर के शिखर, तोरण द्वार, फूलों से सजाए हुए खंभे, शिखर स्तंभ प्राप्त होते हैं। इस स्थान पर भगवान शिव, भगवान विष्णु, कुमार कार्तिकेय, जैन और बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई बहुत सी प्रतिमाएं भी प्राप्त हुई हैं। साथ ही यहाँ पर भगवान गणेश और माँ दुर्गा की प्रतिमाएं भी प्राप्त हुई हैं। इस मंदिर समूह में माँ दुर्गा का महिषासुर मर्दनी स्वरूप आशा देवी मंदिर में देखने को मिलता है, जो कि अभी खंडित अवस्था में है, जिसके दर्शन मैं आपको इस वीडियो में आगे करवाने वाला हूं, तो आप वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। अभी हम लोग एक शिवलिंग के दर्शन कर रहे हैं।
जो कि मंदिर के आसपास पड़े अवशेषों और मंदिर के बीच में विराजमान शिवलिंग से पता चलता है। इन्हीं 26 मंदिरों से लगा हुआ था ये तालाब, जो कि अभी सूख चुका है। ये एक बहुत ही बड़े एरिया में फैला हुआ तालाब है, जो पानी से भरा हुआ रहता है। बारिश के दिनों में जब भी आप यहाँ आएंगे, आपको ये पानी मंदिरों की दीवार के पास तक भरा हुआ दिखाई देता है। इसी तालाब से लगा हुआ है ये 26 मंदिरों का समूह। इस मंदिर को देखकर ऐसा लग रहा है कि सरकार के द्वारा इस मंदिर को भी बनाने की कोशिश की जा रही है। कुछ सालों में ये मंदिर भी बनकर तैयार हो सकता है। यहाँ पर आकर आप क्लियरली देख सकते हैं, कुछ मंदिरों के अवशेष इस तरह से हैं कि आप उन्हें देखकर बता सकते हैं यहाँ पर पुराने समय में मंदिर था, जैसा कि अभी आप इस मंदिर के अवशेष को देख रहे हैं। इस मंदिर के निचली दीवारों पर बनी हुई प्रतिमाओं में बहुत ही सुंदर कारीगरी की गई है। अभी हम जो देख पा रहे हैं उसमें लगभग 8 से 10 मंदिर तालाब के किनारे पर ही बने हुए हैं, जो कि आप एक लाइन से देख भी सकते हैं। यहाँ पर ये मंदिर बने हुए हैं। साथ ही इन मंदिरों के आसपास आपको मंदिरों के कुछ अवशेष देखने को मिलते हैं। इन पत्थरों पर बहुत ही सुंदर कारीगरी की गई है। तो चलिए यहाँ से हम आगे की ओर चलते हैं और मैं आपको दर्शन करवाता हूँ महिषासुर मर्दिनी के। यहाँ bhootnath mandir samuh की तरफ से जो गार्ड भैया हैं वो आपको गेट खोलकर अंदर एंट्री देते हैं और यहाँ से आपको इन पत्थर वाले रास्तों पे चलकर जाना होगा महिषासुर मर्दिनी माता के मंदिर तक। और यहाँ पर आपको एक गेट और देखने को मिलता है जिसे खोलकर आप अंदर जा सकते हैं। अंदर आपको सामने ही मंदिर दिखाई दे रहा होगा। मैं आपको यहाँ पास से ले आकर दिखाता हूँ। ये वो गेट था जिसे खोलकर हम अंदर आए हैं। इस मंदिर को पत्थरों से कवर कर दिया गया है, चारों तरफ से बाउंड्री बना दी गई है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अभी आप जो प्रतिमा देख रहे हैं, इन सभी प्रतिमाओं को बड़े-बड़े चट्टानों के ऊपर उकेरा गया है। और अभी आप जो मंदिर देख रहे हैं, इस मंदिर को ashapuri देवी मंदिर भी कहा जाता है, जो महिषासुर मर्दिनी माता दुर्गा का ही मंदिर है। bhootnath mandir samuh की खास बात यह है कि यहाँ पर बने हुए सभी मंदिरों को पत्थरों के ऊपर पत्थरों को रखकर ही बनाया गया है। इसमें किसी भी तरह के जोड़ का उपयोग नहीं किया गया है, किसी भी तरह के सीमेंट या चूने का उपयोग इन पत्थरों को जोड़ने के लिए नहीं किया गया है। अभी हम लोग मंदिर के बाहर जो अवशेष पड़े हुए हैं उन्हीं को देख रहे हैं। आप भी इन अवशेषों को देखिए, ये मंदिर से जुड़ी हुई प्रतिमाएं हैं जो कि आप अभी देख पा रहे हैं। महिषासुर मर्दिनी माता का ये मंदिर जब अपने पूर्ण अस्तित्व में होगा तो ये कितना भव्य मंदिर होगा, आप इन प्रतिमाओं को देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं। अभी हमने मंदिर के अंदर प्रवेश नहीं किया है, तो अभी चलते हैं हम लोग इस मंदिर के अंदर और आपको दिखाते हैं कि अंदर से ये मंदिर कैसा बना हुआ है। मंदिर के बाहर और मंदिर के आसपास के क्षेत्र में जो प्रतिमाएं दिखाई दे रही हैं उनको देखकर ऐसा लगता है कि ये एक बहुत ही समृद्धशाली मंदिर रहा होगा, जहां पर मां महिषासुर मर्दिनी की पूजा की जाती होगी।
आपको मैं अंदर से दिखाता हूँ माता महिषासुर मर्दिनी की प्रतिमा को। इन सभी प्रतिमाओं को देखने के बाद ऐसा लगता है कि ये क्षेत्र तांत्रिक पूजा के लिए भी प्रसिद्ध होगा। मंदिर में प्रवेश करते ही गर्भगृह के सामने आपको महिषासुर माता मर्दिनी के दर्शन होते हैं। साथ ही गर्भगृह की बाहर की दीवारों पर योगिनियों का चित्रण किया गया है, जिन्हें आप आसानी से यहाँ पर देख सकते हैं। ये सभी प्रतिमाएं आज भी बिल्कुल क्लियर दिखाई देती हैं। माता के मंदिर के मुख्य द्वार के ऊपर जो चित्रकारी की गई है, उनमें छोटी-छोटी प्रतिमाओं के साथ ही बड़ी प्रतिमाओं को भी अच्छी तरीके से बनाया गया है। जैसा कि आप इस प्रतिमा को देख सकते हैं, इस प्रतिमा की नक्काशी भी बहुत अच्छे से की गई है, लेकिन इस प्रतिमा को भी क्षतिग्रस्त कर दिया गया है। इन प्रतिमाओं को देखकर हम बता सकते हैं कि इन प्रतिमाओं को और इस मंदिर समूह को किस तरीके से क्षतिग्रस्त किया गया होगा। मैं आपको एक चीज़ और क्लियर कर देता हूं कि ये सभी 26 मंदिर एक पहाड़ी के ऊपर स्थित हैं और ये पूरा पहाड़ चट्टानों से बना हुआ है। तो चलिए हम आपको मंदिर के अंदर से दर्शन करवाते हैं। मंदिर के द्वार के नीचे और ऊपर की ओर काफ़ी चित्रकारी की गई है, जो कि हम देख चुके हैं। और अब मैं आपको मंदिर के अंदर की ओर लेकर चलता हूं, जहां पर माता की प्रतिमा विराजमान है। आप जैसे ही गर्भगृह में प्रवेश करते हैं, आपको यहाँ पर माता की एक सुंदर प्रतिमा देखने को मिलती है। मंदिर के अंदर आपको दो प्रतिमाएं देखने को मिलती हैं, जो कि महिषासुर मर्दिनी माता की प्रतिमाएं हैं। प्रतिमा में आप क्लियरली देख पा रहे होंगे कि माता शेर की सवारी किए हुए हैं और उन्होंने महिषासुर के ऊपर अपना पैर रखा हुआ है और महिषासुर का सिर नीचे पड़ा हुआ है। इस वीडियो में हमने bhootnath mandir samuh के मंदिरों के दर्शन कर लिए हैं और अब हम लोग चलते हैं ashapuri sangrhalya, जो कि यहाँ से कुछ ही दूरी पर है। तो अभी हम लोग आ गए हैं ashapuri sangrhalya में। यहाँ पर हमें पुरानी प्रतिमाएं देखने को मिलती हैं, जो कि नौवीं से ग्यारहवीं शताब्दी की हैं। संग्रहालय में विजिट करने के लिए आपको ट्वेंटी रुपीज़ पर पर्सन का टिकट लेना होता है। अगर आपने टिकट्स bhootnath mandir samuh विजिट करते टाइम ले लिए हैं तो आपको दोबारा यहाँ पर टिकट लेने की ज़रूरत नहीं है, आप उसी टिकट से इस संग्रहालय को विजिट कर सकते हैं। अगर आपने टिकट्स नहीं लिए हैं तो आपको यहाँ पर टिकट लेने होंगे। साथ ही अगर आप यहाँ पर डीएसएलआर वगैरह से शूट करना चाहते हैं तो इसकी परमिशन आपको लेनी होगी, उसके बाद ही आप यहाँ पर शूटिंग कर सकते हैं। अगर आपके पास मोबाइल फ़ोन है तो आप उससे यहाँ पर फ़ोटोज़ खींच सकते हैं। यहाँ पर बहुत सी प्राचीन प्रतिमाएं हैं जिसमें यक्ष यक्षिणियाँ, कुबेर, योगिनियाँ, साथ ही जैन धर्म से संबंधित प्रतिमाएं, जिनमें जैन तीर्थंकरों की प्राचीन प्रतिमाएं प्रमुख हैं। इसके अलावा इस संग्रहालय में हिंदू धर्म से जुड़ी हुई प्राचीन प्रतिमाओं की बड़ी संख्या है, जिनमें ब्रह्मदेव, भगवान विष्णु, भगवान गणेश, भगवान शिव, शिव पार्वती, कुबेर और योगिनियों की प्रतिमाएं प्रमुख हैं। साथ ही यहाँ पर मंदिरों के प्राचीन स्तंभों को भी रखा गया है। ashapuri संग्रहालय के अंदर कुछ प्रतिमाएं रखी गई हैं, लेकिन संग्रहालय के बाहर भी आपको बहुत सारी प्रतिमाएं देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर आपको प्राचीन प्रतिमाओं के साथ-साथ मंदिर के प्राचीन अवशेष भी देखने को मिलते हैं, जिन्हें कि बाहर ही ग्राउंड में रखा गया है। बाहर रखी इन प्रतिमाओं में भगवान श्री गणेश की एक प्रतिमा बहुत ही सुंदर है, जो कि मैं आपको पास से दिखाता हूँ। भगवान गणेश की ये एक प्राचीन प्रतिमा है जिसे कि चट्टान को काट कर बनाया गया है। इसके अलावा भी यहाँ पर बहुत सारी सुंदर प्रतिमाएं रखी गई हैं। इनमें भगवान विष्णु की शेषनाग की शैया पर सोए हुए एक प्रतिमा बहुत ही सुंदर है, जिसके दर्शन अभी हम लोग करने वाले हैं। अभी आप जो देख रहे हैं ये भगवान गणेश की प्रतिमा है। ये भगवान विष्णु की शेषनाग पर सोई हुई प्रतिमा है, जो कि बहुत ही सुंदर है। तो दोस्तों, आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे इस तरह की और भी वीडियो आप तक पहुंच पाएँ। साथ ही आप हमारे इस वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है इस तरह की और भी वीडियोस बनाने का। तो हम आपको मिलेंगे अपनी अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए जय सिया राम।